हेलो दोस्तों, आप सभी का UPSC prelims test series 2023 में स्वागत है। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आज है टेस्ट नंबर 10 modern history का, और इसी के साथ जो है हमारा टेस्ट नंबर 2 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। और 100 क्वेश्चन कंप्लीट होने के साथ इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। ये हमारा telegram चैनल है और telegram चैनल पर आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं या फिर studyon IAS नाम से सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा डेली जो है आपको classes मिलेंगी शाम को 3 बजे 20 क्वेश्चन के साथ, और कुछ दिन में जो है, कुछ दिन बाद ही हमारा जो है कंप्लीट जो है टेस्ट स्टार्ट होने वाला है 100 क्वेश्चन का, यानी सभी सब्जेक्ट को मिलाकर। इसके अलावा 2011 से लेकर 2022 तक जो है पेपर एनालिसिस भी हम सब्जेक्ट वाइज करने वाले हैं। मैटर मटेरियल तैयार हो रहा है, हिंदी और इंग्लिश एनालिसिस दोनों में होगा। और जो 100 क्वेश्चन आपको मिलेगा complete video, complete test series, उसमें शायद आ, वो हिंदी में मिलेगा, ठीक है। और इसी के साथ जो है अगर आपको classes पसंद आ रही हो तो चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज के टेस्ट की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं। 81 में क्या पूछा है, महात्मा गांधी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को खेड़ा के किसानों की दमनकारी ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ाई में मदद करने के लिए राजी किया था। ऑप्शन दो, अनसुईया साराभाई ने अहमदाबाद मिलों की हड़ताल के लिए हड़ताल के दौरान समझौता वार्ता में भाग लेने के लिए गांधी जी को आमंत्रित किया था। तो आपको बताना है महात्मा गांधी जी के संदर्भ में इन दोनों कथनों में कौन सा कथन जो है सही है, ठीक है। अगर बात करें ऑप्शन एक की, तो ऑप्शन एक जो है गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि राजकुमार शुक्ल जो है एक किसान नेता 1916 में कांग, लखनऊ कांग्रेस में गांधी को गांधी जी को व्यक्तिगत रूप में चंपारण खेड़ा खेड़ा नहीं था, चंपारण के बगानी विरोधी आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए आमंत्रित कर किया था। तो आपको ध्यान रखना है, राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को खेड़ा किसानों के नहीं बल्कि चंपारण जो आंदोलन था किसानों का, उसमें जो है इन्होंने आमंत्रित किया था। इस प्रकार जो है गलत हो जाएगा। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो जो है सही है, यानी अहमदाबाद में कपास मिल मालिकों और श्रमिकों के बीच प्लेग बोनस और मजदूरी संबंधी विवाद जो दो उन्नीस सौ अठारह में हुआ था, एक सामाजिक कार्यकर्ता अनसुईया साराभाई को गांधी जी को हस्तक्षेप करने के लिए श्रमिक और नियोक्ताओं के बीच गतिरोध को हल करने के लिए मदद करने के लिए आमंत्रित किया गया था। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन दो जो है सुमेलित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82 की बात कर लेते हैं। 82 में क्या पूछा है, चंपारण सत्याग्रह के बारे में पूछा है, जिसके बारे में गांधी जी को रामचंद्र शुक्ल ने आमंत्रित किया था, राजकुमार शुक्ल ने, सॉरी, ठीक है, इसके बारे में पूछ रहा है। तो ऑप्शन एक, या भारत में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा का प्रथम प्रयोग था। ऑप्शन दो, चंपारण कृषि समिति ने अंदाजा सहमत व्यक्त की मुआवजे की राशि किसानों को, किसानों से निकाले गए अवैध बकाया के पचास प्रतिशत पर रखी जानी चाहिए। तो इसमें बताना बताना है आपको चंपारण सत्याग्रह के बारे में इन दोनों ऑप्शनों में कौन सा ऑप्शन सही है। तो ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है सही है, क्योंकि यह भारत में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम ये प्रयोग था जो चंपारण सत्याग्रह के रूप में हुआ था। ठीक है, तो इसमें क्या था मुद्दा चंपारण सत्याग्रह वाला? इसमें यूरोपीय बागान मालिक किसानों को भूमि के कुल कुल भाग के तीन बटा बीस भाग यानी जिसे तिनकठिया सिस्टम कहा जाता था, उस पर नील उगाने के लिए मजबूर करते थे। ठीक है, और यही था चंपारण सत्याग्रह, यानी तिनकठिया जो है सिस्टम से जुड़ा हुआ था। ठीक है, ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो जो है गलत है, यानी सरकार के मामले की जांच के लिए चंपारण कृषि समिति की नियुक्ति और गांधी को एक सदस्य के रूप में नामित किया। गांधी अधिकारियों को यह समझाने के सक्षम थे कि तिनकठिया सिस्टम को समाप्त कर दिया जाना चाहिए। बाग जो बागवानों के लिए एक साथ समझौते के रूप में उन्होंने सहमत व्यक्त की कि राशि का केवल 25 प्रतिशत मुआवजा दिया जाना चाहिए। ठीक है, 50 प्रतिशत नहीं। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन एक जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 83 की बात करते हैं। 83 में क्या पूछा है, निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार करें। 1919 के अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम में उपरोक्त में से कौन से प्रावधान शामिल किए गए थे? ठीक है, इन तीनों में से कौन से अपराध शामिल किए गए थे, इन कौन प्रावधान शामिल किए गए थे? अराज 1919 का अराजक, एक सेकंड, 1919 का अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम। तो 1919 का जो आया था उसे क्या कहते हैं? 1919 का रॉलेट एक्ट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, 1919 में इसे रॉलेट एक्ट के नाम से जानते हैं, जिसे आधिकारिक तौर पर अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम कहा जाता था। और ये रॉलेट एक्ट न्यायाधीश सर सिडनी रॉलेट द्वारा भारतीय लोगों की देशद्रोही साजिश की जांच के लिए सिफारिश के लिए किया गया था। तो इसमें इन तीनों प्रावधानों की बात करें तो इसमें देखेंगे महज देशद्रोह को शक करने का वारंट के बिना गिरफ्तारी ये शामिल था, और इसके अलावा बंदी प्रत्यक्षीकरण कानून का निलंबन ये शामिल था। ठीक है, और इसमें जो है बिना मुकदमे का पाँच साल तक हिरासत में रखना ये जो है शामिल नहीं था, और बिना मुकदमे के केवल जो है दो साल तक जो है कैद रखने की अनुमति दी गई थी, पाँच साल नहीं था। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन दो जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 84 की बात करते हैं, इसमें क्या पूछा है, महात्मा गांधी के रॉलेट सत्याग्रह के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और तेज बहादुर सप्रू जैसे लोगों ने इसका आधार पर इस आधार पर विरोध किया कि यह मार्ले मेंटल सुधार से सुधार को बाधित करेगा। ऑप्शन दो, इसे होम रूल लीग के विभिन्न युवा सदस्यों के बीच समर्थन मिला था। ऑप्शन तीन, चौरा चौरी थाने में हुई हिंसा के बाद इसे निलंबित कर दिया गया था। आपको बताना है इन तीनों ऑप्शनों में से कौन सा कथन सही है, किसके संबंध में, महात्मा गांधी के रॉलेट सत्याग्रह के संदर्भ में आपको बताना है। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि Surendranath Banerjee, D Y Wacha, T V Sapru और श्रीनिवास शास्त्री के नेतृत्व में उदारवादियों ने एक समूह ने इस आधार पर सत्याग्रह का विरोध किया कि यह आगामी जो मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म है या भारत सरकार अधिनियम 1919 को बाधित करेगा। ठीक है, मार्ले मिंटो कब आया था? मार्ले मिंटो 1909 में था और 1919 की बात कर रहा है। इस प्रकार ऑप्शन एक गलत है। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो सही है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है। यानी जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद देश में एक साथ भड़की व्यापक हिंसा को देखते हुए रॉलेट सत्याग्रह को बंद कर दिया गया। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें जो है चौरा चौरी नहीं, जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है की वजह से जो हिंसा हुई थी उसमें निलंबित कर दिया गया था। तो इसमें पूछा कौन सा कथन सही है, यानी सिर्फ जो है ऑप्शन बी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 85 की बात करें, 85 में अहिंसा पर महात्मा गांधी के दर्शन को उनके राजनीतिक जीवन के दौरान पढ़ी गई कई पुस्तकों द्वारा आकार दिया गया। उनकी खुद की स्वीकृति से the kingdom of God is within you नामक एक पुस्तक थी, उन पर एक अस्थायी छाप छोड़ी थी। पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ऐसा आपको सबको पता होगा गांधी जी जो है लियो टॉलस्टॉय द्वारा लिखी गई पुस्तकों से जो है बहुत प्रभावित थे। उन्हीं पुस्तकों में से एक था the kingdom of God is the within you. ठीक है, इस प्रकार ऑप्शन सी इसमें सुमिलित होगा। क्वेश्चन नंबर 86 की बात करें, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कौन सा कथन सही है। आर्टिका एम एक रूसी उपग्रह है जिसका उद्देश्य आर्कटा आर्कटिक के पर्यावरण और जलवायु की निगरानी करना है। ऑप्शन दो, आर्टेमिस कार्यक्रम नासा द्वारा चलित चंद्र अन्वेषण कार्यक्रम। आप सोच रहे होंगे ये कहाँ से इसमें जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी आ गया। साइंस एंड टेक्नोलॉजी क्वेश्चन जानबूझ के डाले गए हैं क्योंकि जरूरी नहीं है, अब तो समय के साथ इतना क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं कि कोई भी क्वेश्चन आए हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए साइंस एंड टेक का भी क्वेश्चन डाल दिए गए हैं एक दो। क्वेश्चन नंबर देखें, इसमें ऑप्शन ए की बात करें तो आर्कटिक में जलवायु पर पर्यावरण की निगरानी के लिए रूस के अंतरिक्ष उपग्रह आर्कटिक एम को लॉन्च किया गया था। उपग्रह अंतरराष्ट्रीय कोस्पास रोसेट सॉरी सरसेट उपग्रह आधारित खोज और बचाव कार्यक्रम के हिस्से के रूप में जहाज़ों, विमानों और दूरदराज क्षेत्रों में लोगों को संकट संकेतों को फिर से प्रसारित करने में सक्षम होगा। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन एक और दो जो है दोनों जो है सही है। ठीक है, तो इस प्रकार जो है नासा के आर्टेमिस मिशन चंद्र सतह पर पहली महिला और ब्लैक रंग की पहली व्यक्ति को उतारेगा। वाणिज्यिक और अंतर्राष्ट्रीय भागीदारियों के सहयोग से नासा पहले से ही कहीं अधिक अन्वेषण समर्थन करने के लिए चंद्रमा पर और उसके आसपास स्थायी संरचना स्थापित करेगा। तो कुल मिलाकर इसमें एक और दो दोनों सही, यानी ऑप्शन जो है सी सही है। क्वेश्चन नंबर 87 की बात करें, 87 में क्या है, इसने पूछा महात्मा गांधी ने रॉलेट एक्ट के विरोधी आंदोलन को अंजाम देने के लिए सत्याग्रह सभा की स्थापना कहाँ की थी।
तो महात्मा गांधी ने रौलट एक्ट विरोधी आंदोलन को अंजाम देने के लिए सत्याग्रह सभा की स्थापना आप देखेंगे तो इसमें बॉम्बे में की गई थी। ठीक है, रौलट एक्ट विरोधी आंदोलन कब चालू हुआ था? 1919, यानी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन ए जो है सही होगा। क्वेश्चन नंबर 88 की बात करते हैं। इसमें क्या पूछा है? चार महानुभाव दिए गए हैं, उनके संबंध में कथन दिया गया है। व्यय पर वेलवी व्यय पर वेलवी आयोग के सदस्य के रूप में उन्होंने भारतीय हितों की आवाज़ उठाई। उन्होंने 1904 में एम्स्टर्डम में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस की भाषण दिया। वे थे। इसके पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है दादा भाई नौरोजी के बारे में, बिना किसी झिझक के आप लगा सकते हैं क्योंकि इसके पहले भी कई बार दादा भाई नौरोजी के बारे में आ चुका है। दादा भाई नौरोजी जिसे भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता था, इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक रहे। ये अठारह में तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। ठीक है, और ड्रेन थ्योरी के साथ भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन जो है इन्होंने बुक लिखी। ठीक है, और गुजराती जनरल रफ्तार गुफ्तार और पारसी सुधार संघ रहनुमाई मजजान सभा के संस्थापक थे। तो कुल मिलाकर इसमें ऑप्शन बी जो है सही सुमिलित है। क्वेश्चन नंबर 89 की बात कर लेते हैं। 89 में क्या पूछा? निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। उपरोक्त में से कौन सी घटना लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में घटी? ऑप्शन एक, तिब्बत के लिए यंग हस्बैंड मिशन। ऑप्शन दो, पुलिस सुधार पर फ्रेजर समिति की नियुक्ति। ऑप्शन तीन, सही राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना। तो आपको बताना है लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में कौन कौन सी घटनाएं घटी। तो ऑप्शन ए की बात करें तो ये जो है लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में घटी थी तिब्बत के लिए यंग हस्बैंड मिशन, यानी जब तिब्बती के तिब्बत लोगों के साथ मैत्रीपूर्ण और वाणिज्यिक संबंध स्थापित करने के लिए ब्रिटिश प्रयासों का कोई परिणाम नहीं मिला तो कर्जन की चिंता महसूस की और तिब्बतियों को एक समझौते पर आने के लिए बाध्य किया। तिब्बत 1904 के एक विशेष मिशन पर कर्नल यंग हस्बैंड के अधीन एक छोटा सा गोरखा दल भेजा गया था। ठीक है, यानी यंग हस्बैंड जो थे कौन थे? कर्नल थे। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी इससे सम्मिलित है। 1902-1903 में लॉर्ड कर्जन द्वारा सर एंड्रयूज फ्रेजर के अधीन पुलिस सुधार आयोग का एक पुलिस आयोग की स्थापना की गई थी। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है ना, यानी राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की बात करें तो 15 अगस्त जो है 1906, 15 अगस्त 1906 में लॉर्ड मिंटो द्वारा शिक्षा की एक शिक्षा की एक सिस्टम साहित्यिक, वैज्ञानिक और तकनीक को राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय नियंत्रण के व्यवस्थित करने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई थी। तो इस प्रकार इसमें एक और दो जो है सुमेलित है। ठीक है, लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल से संबंधित है, एक और दो तीन नहीं। ये किसके संबंधित है? मिंटो के।
क्वेश्चन नंबर 90 की बात कर लेते हैं। 90 में क्या पूछा है? 90 में पूछा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही। ऑप्शन एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1905 में अपने कलकत्ता सत्र की अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, जिसमें स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन को मंजूरी दी गई थी। ऑप्शन दो, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने स्पष्ट रूप से 1906 में बनारस अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी, पहली बार स्वराज की मांग की गई थी। ऑप्शन तीन, 1907 में सूरत विभाजन की अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की। तो आपको बताना निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है सही है। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन दो की ब्रिटिश सरकार के असामयिक निर्णय काल बंगाल विभाजन के आगे बढ़ाने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने उन्नीस सौ पाँच में अपने बनारस सत्र, ठीक है, अपने कलकत्ता सत्र नहीं, किसके सत्र, बनारस सत्र, बनारस सत्र जिसकी अध्यक्षता गोखले ने की थी, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन को मंजूरी दी गई थी। इस प्रकार ऑप्शन एक गलत हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन दो भी गलत है, क्यों गलत है? यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने स्पष्ट रूप से 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार स्वराज की मांग, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी, ठीक है। तो ये जस्ट उसका उल्टा दिया गया है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है सही है, यानी 1907 में सूरत विभाजन की अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की थी। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन एक सेकंड, ऑप्शन तीन जो है सही है, ठीक है। इस प्रकार इसमें कौन सा सही है? ऑप्शन तीन। क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं। 91 में क्या पूछा है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की उत्पत्ति और सुरक्षा वाल्व सिद्धांत किसके द्वारा लिखित ए ओ ह्यूम की जीवन से जीवन से उत्पन्न हुआ था? तो सुरक्षा वाल्व सिद्धांत की अवधारणा कहती है कि अंग्रेजों ने देश में ऐसी राजनीतिक स्थिति को देखा था जिसके कारण अठारह सत्तावन के विद्रोह के तर्ज पर एक और विद्रोह होगा। वे ऐसी स्थिति से बचना चाहते थे, इसलिए वे लोगों की एक ऐसा मंच प्रदान करना चाहते थे जहां वो अपनी राजनीतिक समस्याओं पर चर्चा कर सके। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एक सेवानिवृत्त सेवक, सिविल सेवक ने की थी, न कि किसी भारतीय ने। यह कहा गया था कि लोगों को असंतोष के खिलाफ सुरक्षा वाल्व के रूप में एक पूर्व सिविल सेवा सदस्य की मदद से वायसराय लॉर्ड डफरिन द्वारा कांग्रेस की शुरुआत की गई थी। तो इस प्रकार जो है इसमें अगर देखेंगे तो लॉर्ड डफरिन यानी सर विलियम वेडरबर्न जो थे, इनकी जीवनी से ये उत्पन्न हुआ था। यानी 1913 में प्रकाशित विलियम डरबर्न द्वारा लिखित ह्यूम की जीवनी से उत्पन्न हुआ था, ठीक है। तो ह्यूम की जीवनी किसने लिखी थी? सर विलियम वेडरबर्न ने। कब लिखी थी? 1913 में।
उन्होंने लिखा था कि अठारह सौ अठहत्तर में ह्यूम को निम्न वर्गों के बीच असंतोष और ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए साजिश दिखाने वाली गुप्त रिपोर्टों के सात खंड मिले। वह लॉर्ड डफरिन से मिले और उन्होंने शिक्षित भारतीयों के साथ एक संगठन बनाने का फैसला लिया। ठीक है, कुल मिलाकर इनकी किताब थी लॉर्ड वेडरबर्न की, जो ए ओ ह्यूम पर लिखी गई थी, उसके जो है वाल सिद्धांत के रूप में दिखाया गया है। क्वेश्चन नंबर 92 की बात कर लेते हैं। 92 में क्या पूछा है? 1850 का लेक्स लोकी अधिनियम जो प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के लिए विवाद की प्रमुख जड़ बन गया था, जिसका उद्देश्य था ऑप्शन एक दूसरे धर्म जाति में परिवर्तित होने वाले लोगों के अधिकारी अधिकारों को प्रभावित करने वाले सभी कानून समाप्त करना। ऑप्शन बी आदिवासियों के बीच मानव बलि पर रोक। ऑप्शन सी कैथोलिक मान्यताओं के अनुरूप गर्भपात और शिशु हत्या मानदंडों को समाप्त करना। ऑप्शन डी भारत में गुलामी खत्म करना। तो आपको बताना है कि वो लेक्सी लोस लेक्स लोकी अधिनियम दो अठारह सौ पचास था जो प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के विवाद का प्रमुख जड़ बन गया था, जिसका उद्देश्य था, आपको इसका उद्देश्य बताना है। तो लेक्स लोकी एक्ट 1850, जिसे जाति अपात्रता निष्कासन अधिनियम 1850 के रूप में जाना, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के अधीन ब्रिटिश भारत के पारित यह कानून था जिसने किसी अन्य धर्म जाति में परिवर्तित होने वाले लोगों के अधिकारों को प्रभावित करने वाले सभी कानूनों को समाप्त कर दिया था। नए नियम ने हिंदू धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तित होने वाले हिंदुओं को एक नए कानून के तहत समान अधिकारों की अनुमति दी थी। विशेष रूप से विरासत के मामले में हिंदुओं का व्यापक रूप में विश्वास था कि यह नियम ईसाई धर्मांतरण के, के लिए द्वार खोल देगा। तो इस प्रकार देखेंगे ऑप्शन ए इसमें सुमेलित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 93 की बात कर लेते हैं। 93 में क्या पूछा है? इसमें भारत के आधुनिक इतिहास के संदर्भ में राष्ट्रवादी राजनीति के एक दिग्गज द्वारा दिए गए कथन, यानी कथन विचार करना, बताना किसका कथन है। मेरे विचार से भारत पर इससे बड़ी विपदा नहीं आएगी कि इंग्लैंड इंग्लैंड चले जाए और एक सेकेंड, तो ये कथन क्या था? मेरे विचार से भारत पर इससे बड़ी विपदा नहीं आएगी कि इंग्लैंड चले जाए और उसे अपने ऊपर छोड़ दे। निम्नलिखित में से उपरोक्त कथन किसने कहा था? ठीक है, तो नरमपंथी जो थे वो मुख्य रूप से उपयोगितावादी सिद्धांतों से प्रभावित थे, क्योंकि एडमंड बर्क, जॉन स्टुअर्ट आदि ने उनके विचारों और कार्यों पर छाप छोड़ी थी। ठीक है, तो ब्रिटिश शासन के पोषक शोषक प्रकृति के प्रति सचेत थे, लेकिन वे सुधार चाहते थे। यानी किसकी बात कर रहा है? यानी अठारह सौ इकहत्तर में दादा भाई नौरोजी की ये बात कर रहा है। ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने यही कहा था कि मेरे विचार से भारत पर इससे बड़ी विपदा नहीं आएगी कि इंग्लैंड चले जाए और उससे अपने ऊपर छोड़ दे। इसलिए संवैधानिक क्षेत्र के भीतर उदारवादी राजनेता कभी कभी ब्रिटिश साम्राज्यों को दैनंदिन अलगाव की कल्पना नहीं थी, वे केवल शाही ढांचे के भीतर सीमित स्वशासन चाहते थे। ये उदारवादियों का था, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन बी जो है सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 94 की बात करते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के संदर्भ में विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, इस अधिनियम को लॉर्ड क्रॉस अधिनियम कहा जाता है। ऑप्शन दो, इस अधिनियम में केंद्रीय विधानमंडल के चुनावी सिस्टम को स्पष्ट रूप से पेश किया गया था। ऑप्शन तीन, केंद्रीय विधायिका को वार्षिक वित्तीय विवरण पर चर्चा करने की अनुमति दी गई थी। आपको बताना है कौन सा कथन सही है भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस अठारह सौ बानवे के संबंध में। तो इसमें ऑप्शन एक देखेंगे, ऑप्शन एक जो है सही है कि इसे जो है आ, जो है लॉर्ड क्रॉस अधिनियम भी कहा जाता था। और क्यों कहा जाता था? क्योंकि जो है ब्रिटिश संसद में द हाउस ऑफ लॉर्ड्स में एक ब्रिटिश राजनेता और रूढ़िवादी राजनीतिक रिचर्ड एस क्रॉस द्वारा पेश किया गया था, इसलिए कहा जाता था। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो जो है गलत है। यानी अधिनियम में गवर्नर जनरल को अतिरिक्त सदस्यों के नामांकन के लिए नियम बनाने, इस तरह के नियमों को लागू करने, निर्धारित करने का अधिकार। इस प्रावधान के तहत गवर्नर जनरल चुनाव की आधी अधूरी व्यवस्था को शुरू कर सकता था, भले ही प्रावधान में बहुत सावधानी से चुनाव शब्द के इस्तेमाल से परहेज किया गया हो। इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि नगर पालिकाओं और जिला बोर्डों जैसे सहयोग के प्रतिनिधियों को चुना और विधानमंडल में शामिल करने के लिए गवर्नर जनरल और स्थानीय गवर्नरों को उनके नाम भेज दिए जाए। तो इस प्रकार ऑप्शन दो गलत। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है सही है। तो इसमें एक और तीन जो है सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 95 की बात करते हैं। 95 में क्या पूछा है? इन चार महानुभावों के बारे में जो है कथन दिए गए हैं, उसके बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही सुमेलित है, मतलब किसके बारे में। ब्रिटिश भारत में निम्नलिखित वायसराय में से किसने घोषित किया कि कांग्रेस अपने पतन के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी महान महत्वाकांक्षाओं में से एक इसके शांतिपूर्ण निधन के लिए इसकी सहायता करना होगा। तो ये जो है बड़ा इंपॉर्टेंट कथन है, कई बार जो है आपको सुना भी होगा आपने। तो ये लॉर्ड कर्जन महोदय थे, ये इनका जो है विचार था। लॉर्ड कर्जन के बारे में और बताएं तो अठारह सौ नब्बे के दशक की शुरुआत में भारत के राज्य के अवर सचिव बने थे, ठीक है। और अठारह सौ निन्यानवे सिर्फ उनतालीस वर्ष की आयु में भारत के सबसे कम उम्र के वायसराय बने। उन्नीस सौ पाँच में, में अपने इस्तीफे पद पर ये इस्तीफे तक जो है अपने पद पर बने रहे। और उन्नीस सौ एक में कर्जन द्वारा प्रसिद्ध रूप से यह कहा गया था कि हम भारत पर शासन करते हैं, हम दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति हैं, अगर हम इसे खो देते हैं तो हम सीधे तौर पर तीसरे दर्जे पर होंगे, ठीक है। ये लॉर्ड कर्जन महोदय का कथन था।
96 की बात करें तो सही उत्तर आपको बताना है, निम्नलिखित कथनों में किसने स्वतंत्रता पूर्व कभी न कभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया? ठीक है, तो इसमें देखेंगे जॉर्ज यूले और विलियम वेडरबर्न। इसके अलावा बात करेंगे तो अल्फ्रेड वेब और हेनरी कॉटन और एनी बेसेंट। ये छह महाभाव ऐसे जो कभी न कभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। यानी भारत स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कुल छह अंग्रेज महिलाओं ने कई बार भारतीय कांग्रेस का नेतृत्व किया था। ठीक है, जॉर्ज यूले की बात करें, कांग्रेस के पहले अध्यक्ष अठारह सौ नवासी में बॉम्बे, उन्नीस सौ दस में इलाहाबाद। विलियम वेडरबर्न की बात करें, केवल एक अंग्रेज दो दो बार कांग्रेस अध्यक्ष बने। ठीक है, अल्फ्रेड वेब जो थे वो 1904 में बॉम्बे, हेनरी कॉटन उन्नीस सौ सत्रह कलकत्ता, जो एनी बेसेंट कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाली पहली अंग्रेज महिला थी, 1933 में कलकत्ता थे। इसके अलावा एथिन एलन ग्रे ये कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले अंतिम अंग्रेज व्यक्ति थे। तो कुल मिलाकर जो है इसमें चार जो है सुमेलित नहीं है, बाकी जो है ऑप्शन जो है एक दो तीन पाँच छः सुमेलित है, यानी ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 97 की बात करते हैं। 97 में क्या पूछा है, भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए, भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन सत्र उसी वर्ष आयोजित किया गया था जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आयोजित किया गया था। ऑप्शन दो, भारत बाल गंगाधर तिलक और एम जी रानडे इसके दो सबसे महत्वपूर्ण नेता थे। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन एक और दो दोनों गलत है। ठीक है, यानी भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन की स्थापना एम जी रानडे और रघुनाथ राव द्वारा की गई थी। वस्तुतः यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस समाज सुधार का प्रकोष्ठ था। इसका पहला अधिवेशन दिसंबर अठारह अठारह सौ सत्तासी में जो है मद्रास में हुआ था। यह सम्मेलन हर साल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक सहायक सम्मेलन के रूप में उसी स्थान पर आयोजित किया जाता था। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें एक और दो दोनों का, यानी ना तो एक ना तो दो, ऑप्शन डी होगा। क्वेश्चन नंबर 98 की बात कर लेते हैं। इसमें क्या है, एक ब्रिटिश अधिकारी ने प्रसिद्ध रूप से प्रतिवाद किया था कि हमारी प्रणाली स्पंज की तरह काम करती है, हम सभी अच्छी चीज़ों को गंगा के तट पर सोखते हैं और उन्हें टेम्स नदी, यानी इंग्लैंड की बात कर रहा है, के तट पर निचोड़ते हैं। उपरोक्त उदाहरण सबसे कम उपयुक्त रूप से वर्णन करता है। निम्नलिखित में कौन सी घटना ब्रिटिश भारत में हुई थी? तो इसमें देखेंगे धन की निकासी की परिकल्पना आपने पढ़ा होगा। तो भारत में धन की निकासी के संदर्भ में, यानी भारत की गंगा से धन की निकासी की गई और पूंजी का निर्माण मंद हो गया। जब धन की धन को उसी हिस्से के ब्रिटिश भारत ब्रिटिश अर्थव्यवस्था यानी टेम्स लंदन के विकास की गति देता था। भारत में भारत के राष्ट्रीय उत्पाद का एक हिस्सा अपने लोगों के लिए उपभोग के लिए उपलब्ध नहीं था। इसके बजाय राजनीतिक कारणों से ब्रिटेन ले जाया जा रहा था। निकासी सिद्धांत को दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक poverty and the un British rule India में दी थी। ठीक है, इसके अलावा जो थे कुछ बुक थे, जैसे प्रफुल्ल चंद्र राय द्वारा the poverty problem in India अठारह सौ पंचानवे, गो, गोविंद महादेव रानाडे ने भारतीय अर्थशास्त्र पर निबंध लिखा था अठारह सौ छियानवे में, इसी की बात की गई थी। और इसके अलावा रमे रोमेश चंद्र दत्त की दो खंड वाली पुस्तक थी भारत आर्थिक इतिहास 1902 में। सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा भारत के ब्रिटिश इतिहास, भारत के ब्रिटिश शासन के कुछ आर्थिक पहलू उन्नीस सौ तीन में। तो कुछ ऐसे दस्तावेज थे जिसमें इसके बारे में भी चर्चा की, हालांकि जो है धन निकासी से संबंधित है ये कथन, ठीक है। और इसके अलावा दादा भाई नौरोजी की आपकी बुक पता ही है। क्वेश्चन नंबर 99 की बात करें, अठारह सत्तावन के विद्रोह के बाद निम्नलिखित कथनों पर विचार के कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, भारतीय ब्रिटिश सरकार ने देश के सभी शासकों को आश्वासन दिया कि विश्व में उनके क्षेत्रों पर कब्जा नहीं किया जाएगा। ऑप्शन दो, वायसराय को भारत के शासन से संबंधित सभी मामलों के लिए जिम्मेदार बनाया गया था। ऑप्शन तीन, सेना में भारतीय सैनिकों का अनुपात कम हो गया और यूरोपीय संख्या वृद्धि हो गई। तो इसमें देखेंगे कौन सा कथन सही है। तो सही की बात करें, इसमें दो और तीन जो है सही है। एक सेकंड, सॉरी, एक तो ये तीन सही है, दूसरा जो है ऑप्शन एक सही है, ठीक है, यानी ऑप्शन सी जो है इसमें सही है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, कभी कभी समाचार पत्रों में देखा जाने वाला शब्द ऑपरेशन, ऑपरेशन समुद्र सेतु टू निम्नलिखित में किससे संबंधित है? ऑप्शन एक, या ईरान, मालदीव और श्रीलंका में फंसे और संकटग्रस्त भारतीय नागरिकों को वापस लाने का एक मिशन है। ऑप्शन बी, इसे युद्ध प्रभावित अफगानिस्तान लोगों से निकालने का शुरू किया गया था। ऑप्शन सी, इसे भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों को शिपमेंट के लिए लॉन्च किया गया था। ऑप्शन डी, या भारत और श्रीलंका के बीच एडम के पुल के नवीकरण के लिए एक बुनियादी ढांचा परियोजना है। तो आपको बताना है इसमें जो है कौन सा कथन जो है सही है, यानी ऑपरेशन समुद्र सेतु टू के संबंध में। तो इसका संबंध होता है, इसे भारत के ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों को शिपमेंट के लॉन्च के लिए किया गया था। ऑपरेशन समुद्र सेतु पिछले साल कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान विदेशी भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए वंदे भारत मिशन के हिस्से के रूप में जो है शुरू किया गया था। और ये पार्ट टू जब चालू हुआ था तो ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों शिपमेंट के लिए भारतीय नौसेना द्वारा ऑपरेशन समुद्र सेतु टू जो है लॉन्च किया गया था। तो इस प्रकार जो है हमारा हंड्रेड क्वेश्चन का टारगेट पूरा हुआ। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और अगर टेस्ट पसंद आया चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और कंप्लीट हंड्रेड क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज 2011 से 2022 तक सब्जेक्ट वाइज पेपर एनालिसिस भी आपको जल्द ही मिलने वाला है।
तो टेस्ट तो चैनल पर बने रहिए, टेस्ट को सॉल्व करते रहिए, रिवीजन करते रहिए, अपने हेल्थ का ध्यान रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में। ध्यान रखिए डेली तो है तीन बजे टेस्ट होता है।